Hello friends, welcome to our channel AP classes. तो कैसे हो आप सभी? आई होप सभी एकदम अच्छे होंगे, एकदम फिट होंगे, हिट होंगे और अपने घरों में लॉकडाउन का सही से उपयोग कर रहे होंगे। तो CONTINENT की इस सीरीज़ में हम आज बात करेंगे EUROPE महाद्वीप की। तो चलो स्टार्ट करते हैं यूरोप महाद्वीप। यूरोप को यूरेशिया का PRAYDWEEP कहा जाता है क्योंकि यह तीनों ओर से पानी से घिरा है। यूरोप को प्रायद्वीपों का PRAYDWEEP भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहाँ अधिक PRAYDWEEP हैं, जैसे साइबेरिया का PRAYDWEEP, जुटलैंड PRAYDWEEP, स्कैंडिनेविया का PRAYDWEEP और कोला PRAYDWEEP आदि। फिर इसके बाद बात करते हैं यूरोप के उत्तर भाग में आर्कटिक महासागर, दक्षिण भाग में भूमध्य सागर, पश्चिम में अटलांटिक महासागर तथा पूर्व में एशिया महाद्वीप है। ओके, यूरोप के मानचित्र की बात करें तो यूरोप का जो मैप है वो कुछ इस प्रकार है। इधर वेस्ट से स्टार्ट करें तो स्पेन, फ्रांस, jarmany, इधर नीचे इटली। और एक बात यहाँ पे इटली को europe ka bharat भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इटली भी क्या है, भारत की तरह कृषि प्रधान क्षेत्र है। ओके, फिर नेक्स्ट बात करते हैं इसकी बाउंड्रीज की। तो यूरोप को एशिया से YURAL PARWAT, यूराल नदी, KAKESHAS PARWAT श्रेणी तथा कैस्पियन सागर अलग करते हैं। मतलब कि यूरोप और एशिया के मध्य YURAL PARWAT, यूराल नदी, काकेशस पर्वत श्रेणी तथा कैस्पियन सागर है जो इन दोनों के बीच सीमा तय करते हैं। फिर बात करते हैं अफ्रीका की तरफ। तो अफ्रीका और यूरोप को jibrater jalsandhi अलग करती है। ओके, फिर बात करें अगर भौगोलिक विशेषताओं की तो पूरे महाद्वीप को, जो यूरोप महाद्वीप है, इसको कितने भागों में बांटा गया है? चार भागों में। ओके, तो वे चार भाग इस प्रकार हैं। उत्तरी पश्चिमी उच्च भूमियाँ, यूरोप का उत्तरी मैदान, मध्यवर्ती उच्च भूमियाँ और अल्पाइन क्षेत्र। तो बात करें उत्तर पश्चिमी उच्च भूमियों की, तो जो उत्तर पश्चिमी उच्च भूमियाँ हैं उनका विस्तार फिनलैंड, नॉर्वे, स्वीडन तथा ब्रिटेन का जो द्वीप समूह है वहाँ तक फैला है। इसी क्षेत्र में जो फिनलैंड है इसको हजार झीलों का देश और जो नॉर्वे है उसको मध्यरात्रि के सूर्य का देश भी कहते हैं। ओके, फिर बात करें उत्तर का जो उत्तरी मैदान है यूरोप का उसकी, तो उत्तरी पश्चिम भूमि के दक्षिणी भाग में जो YURAL PARWAT है वहाँ से लेकर अटलांटिक महासागर तक जो है ये उत्तरी मैदान फैला हुआ है। और इसी के जो, जो उत्तरी मैदान है इसके उत्तर भाग में क्या है, श्वेत सागर स्थित है।
अगर प्रतिशतता के आधार पर बात की जाए तो जो EUROPE महाद्वीप का जो मैदानी भाग है उसका विस्तार विश्व में सर्वाधिक है। फिर बात करते हैं मध्यवर्ती उच्च भूमियों की। तो इस जो मध्यवर्ती उच्च भूमि क्षेत्र है यहाँ पर पर्वतों और पठारों का विस्तार सर्वाधिक पाया जाता है। जो EUROPE महाद्वीप की जो महत्वपूर्ण नदियां हैं, राइन, रोन, एल्बे और विस्तुल आदि, उनका प्रवाह स्थल भी यही मध्यवर्ती उच्च भूमियां हैं। अब बात करें अल्पाइन श्रेणी की, तो जो अल्पाइन श्रेणी का विस्तार है वो EUROPE महाद्वीप के दक्षिणी भाग में है। यह एक प्रकार के जो नवीन मोड़दार पर्वत हैं, ओके, और इनका जो विस्तार है वो अटलांटिक महासागर से लेकर कैस्पियन सागर तक है। और जो अल्पस पर्वत है वो इसके मध्यवर्ती भाग में स्थित है। अब बात करें इसके मुख्य पर्वतों की EUROPE के, तो सबसे पहले बात करते हैं अल्पस पर्वत की। जो अल्पस पर्वत है उसका विस्तार कई देशों में है और इस पर्वत से कई नदियों का उद्गम स्थल है, जैसे राइन, रोन और पो नदी। फिर बात करें KAKESHAS PARWAT की, तो यह एशिया और EUROPE को अलग करता है। इसका जो विस्तार है वो रूस, अर्मेनिया, जॉर्जिया और अजरबैजान में है। इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? माउंट एल्ब्रुस, जिसकी ऊंचाई कितनी है? 5642 मीटर। और ये जो एल, माउंट एल्ब्रुस है ये EUROPE की सबसे ऊंची चोटी है। ओके, अब देखते हैं EUROPE के अन्य पर्वत। तो माउंट एटना जो कि इटली का भाग है, कैम्ब्रियन इंग्लैंड देश में है, माउंट विसुवियस इटली में है, माउंट स्ट्राम्बोली, स्ट्राम्बोली जिसको बोलते हैं ये इटली में है, YURAL PARWAT जो कि रूस में है, जूरा पर्वत फ्रांस और स्विट्जरलैंड में है, ब्लैक फॉरेस्ट जो कि jarmany में है, और लास्ट में हार्ज जो jarmany में है। अब बात करते हैं फ्रांस के कुछ पर्वतों की। तो फ्रांस तथा स्पेन के मध्य पेरिनीज या जिसको पेरिनी पर्वत भी बोलते हैं वो स्थित है। फ्रांस तथा इटली के मध्य अल्पस पर्वत स्थित है, मतलब फ्रांस और इटली के मध्य अल्पस पर्वत है। फ्रांस तथा स्विट्जरलैंड के मध्य जूरा पर्वत स्थित है और फ्रांस तथा jarmany के मध्य वासजेस पर्वत स्थित है। ओके, अब बात करते हैं EUROPE की खाड़ियों की। तो बात करते हैं बोथनिया की खाड़ी। तो बोथनिया की खाड़ी किसका भाग है? बाल्टिक सागर का भाग है और इसकी जो अवस्थिति है वो स्वीडन और फिनलैंड के मध्य है। फिर बात करते हैं फिनलैंड की खाड़ी, जो किसका भाग है? बाल्टिक सागर का भाग है और इसकी जो अवस्थिति है वो एस्टोनिया और फिनलैंड के पास है। फिर बात करते हैं रीगा की खाड़ी, जो किसका पार्ट है? बाल्टिक सागर का ही भाग है और इसकी जो अवस्थिति वो लाटविया और एस्टोनिया के पास है।
फिर लास्ट में बात करते हैं बिस्के की खाड़ी, जो किसका भाग है? उत्तरी अटलांटिक महासागर का भाग है और इसकी जो अवस्थिति है वो फ्रांस और स्पेन के मध्य है। ओके, फिर बात करते हैं EUROPE की जल संधियों की। तो जो जिब्राल्टर जल संधि है वो EUROPE और अफ्रीका को अलग करती है और भूमध्य सागर और अटलांटिक महासागर है उनको जोड़ती है। फिर बात करते हैं डोवर जल संधि की। तो यह जो जल संधि है यह फ्रांस को ग्रेट ब्रिटेन से अलग करती है और जो उत्तरी सागर है उसको ENGLISH CHANNEL से जोड़ती है। फिर बात करते हैं सेंट जॉर्ज चैनल की। तो यह जो सेंट जॉर्ज चैनल है यह आयरलैंड गणराज्य को ग्रेट ब्रिटेन से अलग करता है और जो आयरिश सागर है उसको सेल्टिक सागर से जोड़ता है। अन्य जल संधियों में बास्पोरस जल संधि, कर्च जल संधि, मेसिना जल संधि और ट्रांटो जल संधि आदि EUROPE महाद्वीप से संबंधित महत्वपूर्ण जल संधियाँ हैं। अब बात करते हैं EUROPE महाद्वीप की महत्वपूर्ण नदियाँ। तो सबसे पहले वोल्गा नदी, जो कि EUROPE महाद्वीप की सबसे लंबी नदी है। यह रूस के वल्दाई पर्वत से निकलकर कैस्पियन सागर के उत्तरी भाग में प्रवेश करती है। कैस्पियन सागर जो कि विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है, परंतु इस जो वोल्गा नदी है इसके कारण इसका जो उत्तरी भाग है वो मीठा है। फिर बात करते हैं यूराल नदी की। तो यूराल नदी का जो उद्गम स्थल है वो YURAL PARWAT है और यह EUROPE और एशिया के मध्य सीमा बनाती है। और जो यूराल नदी है यह भी और जो यूराल नदी है यह भी EUROPE की तीसरी सबसे बड़ी नदी है और जो इसका मुहाना है वो कैस्पियन सागर में है। फिर हम बात करते हैं डेन्यूब नदी की। तो डेन्यूब नदी jarmany में स्थित ब्लैक फॉरेस्ट से निकलती है और EUROPE के लगभग दस देशों से बहती हुई काला सागर में गिरती है। यह नदी पाँच देशों की राजधानी से होकर गुजरती है। कौन कौन सी जो राजधानी है? फर्स्ट है वियना, जो कि austria austria की राजधानी है। बुडापेस्ट, जो कि HUNGRY की राजधानी है। बुखारेस्ट, जो रोमानिया की राजधानी है। ब्रातिस्लावा और बेलग्रेड बेलग्रेड जो कि सर्बिया की कैपिटल है। फिर हम बात करते हैं सीन नदी। तो यह फ्रांस जो फ्रांस का जो पठारी भाग है वहाँ से निकलती है और ENGLISH CHANNEL में जाकर गिरती है। और इसी सीन नदी के तट पर फ्रांस की राजधानी पेरिस स्थित है, जो कि पूरे विश्व में सौंदर्य प्रसाधन के लिए प्रसिद्ध है। फिर हम बात करते हैं पो नदी। तो यह नदी अल्प्स पर्वत से निकलती है और पो नदी इटली की सबसे लंबी नदी है। इसे इटली की गंगा भी कहते हैं।
पो नदी लिम्बार्डी के मैदान से प्रवाहित होती है, जो EUROPE का सबसे बड़ा चावल उत्पादक क्षेत्र है। ओके, और पो नदी जो का जो बेसन है वहाँ पे उद्योगों का सर्वाधिक विकास हुआ है। यहीं पे एक मिलान नाम का शहर है जिसे इटली का मैनचेस्टर, और एक तुरीन शहर है जिसको इटली का डेट्रॉइट कहते हैं। ओके, फिर नेक्स्ट रिवर है टेम्स नदी। यह नदी ब्रिटेन की दूसरी सबसे बड़ी नदी है और इसके तट पर इंग्लैंड की राजधानी लंदन तथा ऑक्सफोर्ड व रीडिंग शहर स्थित है। ओके, फिर बात करते हैं रोन नदी। तो इसके तट पर फ्रांस का जो लियोन व मार्सिल शहर है वो स्थित है। लियोन को फ्रांस की सिल्क सिटी भी कहा जाता है। मार्सिले जो कि फ्रांस का सर्वाधिक दूसरा सबसे बड़ा जनसंख्या वाला शहर है। फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं निस्टर नदी, जो कि माल्डोवा की महत्वपूर्ण नदी है। यह नदी माल्डोवा व यूक्रेन के बीच सीमा बनाती हुई काला सागर में गिरती है। EUROPE की अन्य नदियाँ, तो EUROPE की अन्य नदियों में बात करते हैं विस्तुला नदी, जिसके किनारे पोलैंड की राजधानी वोरसा स्थित है। स्प्री नदी, तो स्प्री नदी के किनारे जो jarmany है उसकी राजधानी बर्लिन स्थित है। लोयर नदी, जो कि फ्रांस की सबसे लंबी नदी है। फिर हम बात करते हैं टोगस नदी, तो इसके किनारे जो पुर्तगाल है उसकी राजधानी लिस्बन स्थित है। फिर हम बात करते हैं नीपर नदी, जो कि यूक्रेन की सबसे लंबी नदी है। अब हम बात करते हैं EUROPE की महत्वपूर्ण झीलें। तो फर्स्ट लडोगा झील, जो कि रूस में स्थित मीठे पानी की झील है और EUROPE की सबसे बड़ी झील है क्षेत्रफल की दृष्टि से। फिर हम बात करते हैं ओनेगा झील। तो ओनेगा झील यह भी रूस में स्थित है और मीठे पानी की झील है, जो EUROPE की दूसरी सबसे बड़ी झील है क्षेत्रफल की दृष्टि से। अदर लेक्स कौन कौन सी हैं? तो फर्स्ट है कॉन्स्टेंस झील, जो कि राइन नदी जिससे होकर गुजरती है। और एक और अन्य जो झील है वेटर्न एंड वेटर्न झील, जो कि स्वीडन में स्थित है। अब हम नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में हम बात करेंगे कृषि तथा प्राकृतिक संसाधन। तो सबसे पहले कोयले की बात करते हैं। EUROPE महाद्वीप में jarmany के रूर प्रदेश, उत्तरी फ्रांस व बेल्जियम के सार बेसिन में सर्वोत्तम किस्म का कोयला पाया जाता है। अब बात करें लोहे अयस्क की, तो EUROPE में लोहे अयस्क का भंडार फ्रांस, यूक्रेन, स्वीडन तथा रूस के कुसर्क क्षेत्र में पाया जाता है। लोहा इस्पात की बात करें तो EUROPE में लोहा इस्पात के प्रमुख जो केंद्र हैं वो कौन कौन से हैं? फ्रांस, यूक्रेन, jarmany तथा यूनाइटेड किंगडम। और एक क्षेत्र है ग्रेट ब्रिटेन का बर्मिंघम, जो कि ग्रेट ब्रिटेन का सबसे बड़ा औद्योगिक क्षेत्र है। ओके, EUROPE में गेहूं का उत्पादन सर्वाधिक होता है। गेहूं की सर्वाधिक खेती स्टेपी प्रदेश में की जाती है। ओके।
और EUROPE के जो यूक्रेन जो कंट्री है वहाँ पे गेहूं की विस्तृत खेती की जाती है, जिस कारण इसे विश्व का अन्न भंडार तथा रोटी की डलिया के नाम से भी जाना जाता है। फिर बात करते हैं डेनमार्क में, तो डेनमार्क में डेयरी उत्पादन उद्योग का सबसे बड़ा केंद्र है। ओके, फिर बात करते हैं इटली को भारत, europe ka bharat भी कहा जाता है। ओके, क्यों कहा जाता है? क्योंकि यह भी भारत की तरह कृषि प्रधान क्षेत्र है। ओके, इटली विश्व का सबसे बड़ा अंगूर व जैतून उत्पादक देश है। स्कॉटलैंड में स्थित डिंडी विश्व का महत्वपूर्ण सूती वस्त्र उद्योग केंद्र है, जहां विश्व का पहला पटसन उद्योग स्थापित हुआ था। ओके, फिर अदर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की बात करते हैं तो विश्व का जो सबसे छोटा देश है वेटिकन सिटी, वो EUROPE महाद्वीप में ही स्थित है। अगर बात करें विश्व के सबसे बड़े महल की, तो विश्व का सबसे बड़ा महल वेटिकन सिटी में ही है। फिर थर्ड पॉइंट में बात करते हैं, स्विट्जरलैंड को EUROPE के खेल का मैदान कहा जाता है। और जो विश्व की सबसे प्रसिद्ध शैंपेन शराब है वो कहाँ बनती है? फ्रांस में बनती है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा देश रूस यूरोप महाद्वीप में स्थित है। फ्रांस की जो राजधानी है पेरिस, जो कि सीन नदी के किनारे बसी है, इसे फैशन नगरी तथा फ्रांस का हृदय भी कहते हैं। ओके, फिर इटली का एक शहर है वेनिस, जिसको एड्रियाटिक की रानी कहा जाता है। फिर हम बात करते हैं फ्रांस की राजधानी पेरिस में विश्व का सबसे बड़ा आर्ट म्यूजियम लूवर स्थित है। ओके, फिर नेक्स्ट, फ्रांस व jarmany के मध्य की रेखा को मैगिनोट रेखा कहा जाता है और पोलैंड और jarmany के मध्य जो रेखा है उसे क्या कहा जाता है? हिंडनबर्ग रेखा। ओके, फिर हम बात करते हैं ENGLISH CHANNEL. तो ENGLISH CHANNEL ब्रिटेन तथा फ्रांस के मध्य स्थित है और ENGLISH CHANNEL को पार करने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? आरती शाह। ओके, जिनका पूरा नाम क्या है? आरती शाह गुप्ता। फिर हम बात करते हैं यूरोप महाद्वीप के बारे में, तो विश्व का सबसे विकसित व औद्योगिकृत महाद्वीप कौन सा है? यूरोप महाद्वीप है। इसी महाद्वीप से क्या है कि न तो विषुवत रेखा, न कर्क रेखा और न ही मकर रेखा गुजरती, मतलब तीनों रेखाएं इस महाद्वीप से होकर नहीं गुजरती। ओके, फिर हम बात करते हैं jarmany की, जो कि EUROPE का देश है, सबसे अधिक औद्योगिकृत देश है और विश्व में पवन ऊर्जा का सबसे बड़ा उत्पादक है। परंतु जो पवन चक्कियों का देश है वो किसे कहा जाता है? नीदरलैंड को कहा जाता है। ओके, तो आज हमने यूरोप महाद्वीप कंप्लीट किया। Thanks for watching. आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Again thanks for watching, have a nice day.